पहले आपको एक पतीले में थोड़ा सा पानी ले लेना है। इसके ऊपर हम कोई भी वेसल या पैन वगैरह रखेंगे। हम यहाँ पे डबल बॉयलर मेथड का यूज़ करने वाले हैं। अब हमें लेना है नारियल का तेल यानी कि कोकोनट ऑयल। दो बड़े चम्मच लेंगे हम नारियल का तेल। आपके पास जो भी नारियल तेल अवेलेबल हो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हम मस्टर्ड ऑयल का यूज़ नहीं कर रहे हैं, आप चाहें तो कर सकते हैं, बट नारियल का तेल कोकोनट ऑयल यहाँ पे ज़्यादा अच्छा काम करेगा। इसके बाद हम डालेंगे अपना सीक्रेट इंग्रेडिएंट जिसकी मैं बात कर रही थी, और वो इंग्रेडिएंट है देसी घी। जी हाँ दोस्तों, हम यहाँ पे देसी घी का यूज़ करने वाले हैं, बट आपको गाय के दूध से बना हुआ ही देसी घी लेना है। घर पे बना हुआ घी हो, प्योर घी हो तो बेस्ट रहेगा, सबसे अच्छा रिजल्ट वही देता है, क्योंकि मार्केट के घी में आप बता नहीं सकते कि उसमें क्या मिला है क्या नहीं मिला है। घर का बना हुआ घी हो तो आपको बेस्ट रिजल्ट वो देगा और बहुत ही जल्दी रिजल्ट देगा। इन दोनों ही चीज़ों को हम मेल्ट कर लेंगे अच्छे से। दोस्तों देसी घी बहुत ही बढ़िया इंग्रेडिएंट है हमारे सफ़ेद बालों को काला करने के लिए, बट बहुत कम लोग इसके बारे में जानते हैं। मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ कि अगर आप रोज़ देसी घी अपने बालों में रब करते हैं तो आपके ये सफ़ेद बालों को धीरे धीरे नेचुरली ब्लैक कर देगा। जिन लोगों के बाल ऑलरेडी ब्लैक हैं, देसी घी अगर वो रेगुलरली यूज़ करते हैं तो उनके बाल कभी भी सफ़ेद नहीं होंगे। बट ये बहुत ही अनकॉमन है। पहले के ज़माने में देसी घी लोग यूज़ करते थे बालों में, बट आजकल आपने नहीं सुना होगा कि कोई भी देसी घी यूज़ करता है। इसलिए आज मैं आपको देसी घी से ये मेथड बता रही हूँ, जो कोकोनट ऑयल के साथ मिला के हम इसे बनाएंगे एक ऑयल, एक आयुर्वेदिक ऑयल जो आपके सफ़ेद बालों को जड़ों से काला करेगा। अब हमें इसमें मिलाने हैं कुछ पाउडर्स, तो ध्यान से देखिए कि मैं क्या-क्या चीज़ इसमें मिला रही हूँ। हमें लेना है वन टेबलस्पून भृंगराज पाउडर, वन टेबलस्पून नीम पाउडर और वन टेबलस्पून ही हमें डालना है हिना, यानी कि एक्स वाई जेड।
यानी कि मेहँदी।
आपको जो भी सूट करता है, जो भी मेहंदी सूट करती है, आप वो डालें। दोस्तों पहले भी मैंने मेहंदी का एक ऑयल शेयर किया था आपके साथ, उसमें कई सारे लोग आके कहते हैं, बहुत सारे मिथ्स हैं लोगों के दिमाग में, बहुत सारी चीज़ें लोग सोचते हैं। वो ये कहते हैं कि मेहंदी का तेल लगाने से तो हमारे बाल रेड हो जाएंगे, बट ऐसा नहीं होता है दोस्तों। मैं जो भी ऑयल आपके साथ शेयर करती हूँ, मैं खुद उसे यूज़ करती हूँ और मेहंदी का ऑयल लगाने से कभी भी बाल रेड नहीं होते हैं। आप नॉर्मली कोई भी हेयर पैक तो यूज़ करते ही होंगे, मेहंदी तो आप लगाते ही होंगे या कोई भी हेयर पैक यूज़ करते होंगे बालों को कलर करने के लिए, बट जब आप ऑयलिंग करते हैं, अगर आप मेहंदी वाला ऑयल करते हैं तो आपका वो कलर मेंटेन रहता है, आपके बालों का कलर वो चढ़ा रहता है, डार्क रहता है, यानी कि ब्राउन शेड या फिर ब्लैक शेड में रहेगा। रेड शेड में मेहंदी का ऑयल कभी भी कलर नहीं देता है, आप इसे आजमा कर देख सकते हैं। और कभी भी कोई भी टिप अगर मैं आपके साथ शेयर करती हूँ तो उसे आजमाइए ज़रूर, उसके बाद आके मुझे कमेंट करेंगे तो मुझे अच्छा भी लगेगा। ऐसे मिसकंसेप्शंस मत रखिए कि हाँ इससे ये हो जाएगा उससे वो हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। तो गैस का फ्लेम मैंने कर दिया है बंद।
सारे पाउडर्स को डालने के बाद सिर्फ दो मिनट के लिए आपको इस ऑयल को चलाना है, सबको मिक्स करना है। उसके बाद गैस का फ्लेम बंद कर देना है। ठंडा होने के बाद हम इसे एक कंटेनर में ट्रांसफ़र करेंगे। दोस्तों, यहाँ मैंने ऑयल को जलाया नहीं है, ना ही किसी पाउडर को जलाया है। जो भी इसका कलर आया है वो नेचुरली आया है। ये ग्रीनिश ब्लैक कलर का टेक्सचर आया है और ये इसका नेचुरल कलर है। आपको अब इसे ट्रांसफ़र कर लेना है एक कंटेनर में। अच्छे से चला लीजिए ऑयल को और इसे छानने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। थोड़ा बहुत पाउडर जाता है कंटेनर में तो वो सही है, कोई दिक्कत नहीं है। इसे आप कंटेनर में रख के 20 से 25 दिन आराम से यूज़ कर सकते हैं। मेहंदी वाला या इस, इन सारे पाउडर्स का ऑयल लगाने का सिर्फ एक मकसद होता है कि आपके बाल कभी भी सफ़ेद नहीं दिखेंगे अगर आप हेयर पैक नहीं लगा रहे हैं तो भी, क्योंकि ये आपके बालों पे एक कलर बरकरार रहता है। जो भी हेयर पैक से मिला हुआ कलर हो या जो भी मेहंदी से मिला हुआ कलर हो, ये उन्हें डार्कन रखने में हेल्प करता है। हफ्ते में दो बार आपको इसे यूज़ करना है और नेक्स्ट डे ही शैम्पू करना है। आप चाहें तो सिर्फ अपने grey hair पे डेली भी लगा सकते हैं। अगर आपको थोड़े बहुत सफ़ेद बाल हैं तो आप डेली भी यूज़ कर सकते हैं।